आप सब के अंदर विराजमान परमपिता परमेश्वर को मेरा प्रणाम। संसार के अंदर जब लोग भक्ति करने की सोचते हैं, विचार उत्पन्न होता है कि कोई तो संसार के अंदर ऐसी ताकत है, ऐसी परम सत्ता है जो पूरे ब्रह्मांड को चलाए हुए है, संसार को चलाए हुए है, किसी भी रूप में, किसी भी प्रकार से कोई तो कारण है जो इन शरीरों को छोड़ करके कोई सत्ता चली जाती है, जिसका प्रभाव पूरे शरीर के अंदर देखने को मिलता है कि सारी इंद्रियां काम छोड़ देती हैं, सब अंग काम छोड़ देते हैं, एक एक करके सब अंगों से प्राण सिमटते चले जाते हैं। कोई ऐसा तत्व है जिसके बाद डॉक्टर भी मना कर देते हैं, संसार भी मना कर देता है, परिवार भी बोल देता है अब ये किसी काम का नहीं है, ये तो समाप्त हो गया, सब कोई मुख मोड़ लेता है। तो जब ये विचार उत्पन्न होते हैं, फिर किसी न किसी की तलाश करते हैं कि कैसे वहाँ तक पहुँचा जाए, कौन रास्ता दिखाएगा, कैसे, किस प्रकार से कहाँ पहुँचना है, क्या छोड़ना है, कौन सा कर्म करना है, पुण्य क्या है, पाप क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। अनेकों विचार मन के अंदर उत्पन्न होते हैं। कुछ लोग इन विचारों को देखकर, सुनकर, इनसे प्रेरित होकर के भक्ति के मार्ग में प्रयास करने लगते हैं। कुछ लोग ये सोच करके कि नहीं, अभी कहाँ से मैं आया है, थोड़े दिनों बाद कर लेंगे, आगे कर लेंगे, ये छोड़ करके कल के ऊपर टाल देते हैं। कुछ लोग खोज में लग जाते हैं कि कोई रास्ता दिखाने वाला मिले। कुछ लोग बिना खोज के ही स्वयं ही खुद ही अपने मन माने ढंग से साधना शुरू कर देते हैं, मन माना आचरण शुरू कर देते हैं। जैसा उनको मन होता है उसी प्रकार से प्रयास शुरू कर देते हैं। कुछ लोग पुस्तकें पढ़ के उनसे जो ज्ञान मिलता है, जो सीखने को मिलता है, उससे रास्ता खोजने पर लग जाते हैं। कुछ लोग सुन करके इधर उधर की दो चार बातें अपने आप को उनके अनुसार ढालने के लिए लग जाते हैं। कुछ लोग संतों का चरित्र पढ़ करके, सुन करके, वर्णन सुन करके, देख करके, इतिहास जान करके, खोजबीन करके और सत्य की खोज में लग जाते हैं। कुछ लोग पूजा पाठ के अंदर लग जाते हैं। सबके जितने जिसके मन के अंदर जैसे विचार उत्पन्न होते हैं, उसी प्रकार से वो जीव परमात्मा के मार्ग के ऊपर किसी भी रूप में चाहे पूजा की हो, किसी भी रूप में पाठ किए हो, किसी भी रूप में सुमरण किया हो, लेकिन लग जाते हैं। समय चाहे कितना भी लगो, वो बदलने लगते हैं, लेकिन उनके अंदर सवाल समाप्त नहीं होते। एक एक चीज़ करके छोड़ने लगते हैं। पहले शराब छोड़ देते हैं, नशा छोड़ देते हैं, फिर मांसाहार छोड़ देते हैं, फिर बुराइयों को त्यागने लगते हैं, निंदा चुगली छोड़ने लगते हैं, क्रोध के ऊपर काबू करने लगते हैं, इंद्रियों के ऊपर पकड़ करने लगते हैं और एक एक जो कमियां हैं उनको दूर करने का प्रयास शुरू कर देते हैं। लेकिन फिर भी मन को संतुष्टि नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि ध्यान जब तक नहीं जमेगा, रास्ता नहीं मिलेगा और पूर्ण गुरु की खोज नहीं होगी, हृदय के अंदर उसका स्थान नहीं होगा, जब तक हृदय के अंदर इतना जगह नहीं होगी कि वहाँ बैठा करके भजन कर सके। बहुत समय पहले जब हमने ये काम शुरू किया था, तब शुरुआत की बात थी, बहुत जीव आ रहे थे। उन्होंने कहा कि भजन कैसे किया जाता है। हमने कहा आपका काम बैठने का है। उन्होंने कहा बैठने से ध्यान नहीं लगता, कैसे करें। हमने विधियाँ सिखाई, पद्धति सिखाई। उन्होंने भी बहुत कोशिश की, फिर कहा कि नहीं लगता। मैंने कहा जब समर्पण हो जाता है तो भजन करना गुरु का कार्य होता है। जब हृदय के अंदर गुरु को जगह मिल जाती है, जब हृदय के अंदर गुरु का वास होता है तो सुमरण शुरू हो जाता है। उन्होंने प्रयास किया और वो समय आ गया कि जब जगह मिली और हृदय के अंदर भजन शुरू हो गया, सुमरण शुरू हो गया। जब तक हृदय के अंदर विराजमान रहे तब तक भजन चलता रहता है, सुमरण होता रहता है, ध्यान लगता रहता है, हिलाए से भी नहीं हिलता, प्रयास से भी नहीं हिलता। ध्यान को अगर इधर उधर दौड़ाने की कोशिश करें नहीं दौड़ेगा, मन को भगाने की कोशिश करें नहीं भागेगा, क्योंकि साक्षी साथ में है, नाम रटवाने वाला साथ में है। हरदम जब जागृत रहेगा जीव कि किस प्रकार से कैसे करना है, कोई देख रहा है मुझे, उसका क्या प्रभाव होगा, और एक एक सांस सावधानी के साथ कि कोई गवाह है जो मेरे श्वासों को गिन रहा है, कोई है साक्षी जो एक एक श्वास का ध्यान रख के और ऊपर तक ले जाने का प्रयास कर रहा है, तो आप और जागृत होने की कोशिश करोगे और सावधानी के साथ भजन करोगे। और मन अगर भागेगा तो आप भागने नहीं दोगे। मन उस जंगली जानवर की तरह से है जो जंगल में भागता रहता है, फड़फड़ाता रहता है, और आप उस शिकारी की तरह से जब हो जाओगे कि कितना भी भागे शिकार किए बगैर नहीं मानेंगे, तो जब आप उसकी तरह से हो जाओगे, ये मन कितना भी भाग ले, कितना भी प्रयास कर ले, कितनी भी दौड़ लगा ले, कितने भी छुपने की कोशिश कर ले, कितनी ही बुराइयां कर ले, कितना इस संसार के अंदर घूम ले, कितना भ्रमित कर ले जीवों को, कितना जीवों को भटका दे, कितना माया के अंदर लिप्त कर दे, लेकिन शिकारी की नज़रों से बच नहीं सकता। जब भी उसके निशाने के ऊपर आएगा, तीर छोड़ देगा और मन समाप्त। तो उसी प्रकार से ये मन समाप्त हो जाता है जिस प्रकार से जंगली जानवर को शिकारी समाप्त कर देता है। वो कितना भी ताकतवर क्यों न हो, तो मन भी कितना ही ताकतवर क्यों न हो, कितने ही इंद्रियों को उठाए हुए घूमे, कितना भी इंद्रियों को कंट्रोल करने का प्रयास करे, लेकिन मन एक समय के ऊपर अपनी पकड़ छोड़ देता है। मन इनको इधर उधर कितना भी भगाए, कितना भी दौड़ लगाए, लेकिन एक समय आता है कि मन सारी इंद्रियों को छोड़ देता है। कब? जब आप जागृत की अवस्था में होगे तब, सांसारिक अवस्थाओं में नहीं। सांसारिक अवस्थाओं में तो मन का इतना गहरा खेल है कि मरते समय जब ये प्राण छूट रहा होगा एक एक इंद्रियों से प्राण सिमट रहा होगा, तब भी ये मन यही कहेगा थोड़ा सा और भोग भोग लें, अभी थोड़ी सी भोग की और इच्छा है, अभी थोड़ी सी भोग की और भूख बची हुई है, अभी भोग का थोड़ा और विचार है, थोड़े से दिन और मिल जाएं और भोग इच्छाएं पूरी कर लूं, मन के अंदर जो चल रहा है इन वस्तुओं को थोड़ा और इस्तेमाल कर लूं, इंद्रियां का थोड़ा सा और प्रयोग कर लूं, और खुशी मिल जाए और आनंद मिल जाए। लेकिन इसमें आनंद नहीं है, इसमें वो ज्वाला है जो हर रोज बढ़ती जाती है। जैसे घी डालने से हर रोज अग्नि में के अंदर जितना भी आप घी डालोगे वो अग्नि उतनी ही बढ़ती जाएगी। उसी प्रकार से ये मन की अग्नि है। जितना भी हम भोग भोगेंगे, जितना भी संसार के अंदर दौड़ेंगे, जितना भी हम संसार में रस लेने का प्रयत्न करेंगे, जितना आनंद लेने का प्रयत्न करेंगे, जितना मन से हम इस संसार के अंदर घुसने का प्रयास करेंगे, मन को जितनी हम खुशी देने का प्रयास करेंगे, मन उतना ही संसार के अंदर बुरी तरह से जाल की तरह से फंस जाएगा। न निकाल पाएंगे, न इधर भागेंगे, न साधना होगी, न शरीर रुकेगा, न कंट्रोल होगा, विचारों के ऊपर भी नहीं होगा, जीवन के ऊपर भी नहीं होगा, न पाप पुण्य को समझ पाएंगे, न संसार को समझ पाएंगे, न जीव और ब्रह्म में भेद कर पाएंगे। बहुत लोग बोलते रहते हैं कि हम साधना कर रहे हैं, अनेकों सवाल उत्पन्न होते हैं आप लोगों के भी। कुछ लोग मेरे से पूछने से शर्माते हैं, कुछ सोचते हैं टाइम नहीं है, कुछ लोग सोचते हैं नहीं अभी समय नहीं आया होगा, कुछ लोग सोचते हैं अपने आप ढूंढ लेंगे। अनेकों प्रकार के अपने मन मुताबिक अपने प्रश्नों के उत्तर स्वयं ही खोज लेते हैं। लेकिन साधना, बहुत लोगों को साधना करने का नहीं पता कि साधना कैसे करें। साधना जब शुरुआत होती है, सुबह उठते हैं, कुछ लोग उठते ही बैठ जाते हैं कि बैठ गए, वो उस समय न सो रहे न जाग रहे, आलसी शरीर होगा, वो सोचते हैं ध्यान लग गया, लेकिन वो ध्यान नहीं लगता। हम आज्ञा चक्कर से गिर करके नीचे कंठ कमल में आ जाते हैं और वो ध्यान नीचे आ जाता है। आप लोग सोचते हैं कि हाँ ध्यान लगा हुआ है, लेकिन वो अर्ध निंद्रा की स्थिति है। वो अर्ध निंद्रा की स्थिति ध्यान नहीं होता। न आप ध्यान के अंदर हैं न आप नींद के अंदर हैं, लेकिन आपको ये खुशी महसूस, आज तो बड़ा ध्यान लगा, बहुत तेज ध्यान लगा है, बिल्कुल शांत हो गया। अरे आप ध्यान के अंदर नहीं हैं, आप निंद्रा के अंदर हैं, आप सोए हुए हैं। कुछ लोग एकदम से उठते हैं, मुंह के ऊपर थोड़ा जल के छींटे मारते हैं, मुंह धोते हैं और बैठ जाते हैं, एकाग्र होकर के प्रयास करते हैं कि ध्यान लग जाए। वो लोग थोड़ी देर पूरा ध्यान रहता है, लेकिन धीरे-धीरे ध्यान हाथ से छूटने लगता है, मन से दूर होने लगता है और एकदम से फिर निंद्रा का झटका आया, सोचा ध्यान लग गया, ऐसे भी ध्यान नहीं लगता। कुछ लोग इतना शरीर को ढीला छोड़ देते हैं कि आसन एकदम से गर्दन कहाँ यहाँ आकर के लग जाती है और ढीला सा होने लगता है और सोचते हैं ध्यान लग गया, मैं तो ध्यान के अंदर बैठा हुआ हूँ। ये भी ध्यान नहीं है। बहुत लोग बैठे हुए इधर उधर के विचार इकट्ठे करते हैं, मन को दौड़ाते रहते हैं। मन के अंदर सुबह से लेकर के जो क्रियाएं प्रतिक्रियाएं पूरा दिन चलती हैं, उनके विचार चलते रहते हैं। याद रखना, विचार कभी ध्यान नहीं हो सकता और विचार ध्यान नहीं है। और जो आपके अंदर वे विचार घूम रहे हैं, जो आपके अंदर जो आपने ज्ञान मान लिया है ये घूम रहा है, जो आपके अंदर आपने जो ये शब्द पैदा कर लिए हैं, जो आपके अंदर ये रटे रटाए शब्द गूंज रहे हैं, ये भी ध्यान नहीं है। फिर ध्यान कैसे लगता है? फिर आप प्रयास करते हैं कि कुछ लोग एक घंटा रटा, दो घंटे रटे, ऐसे के ऐसे चारपाई के ऊपर या आसन के ऊपर, जैसे भी बेड के ऊपर, ऐसे के ऐसे रजाई ढकी, कंबल ओढ़ा और पैर सीधे खुले कर दिए और सो गए। सोचते हैं हिलना नहीं चाहिए, ध्यान लगे लगाए मैं सो जाता हूँ। ये स्थिति शाम के टाइम कुछ लोग प्रयोग करते हैं कि मैं ऐसे ध्यान लगे लगे ऐसे के ऐसे सो जाऊं। ये ध्यान नहीं है, ये निंद्रा है, ये भ्रम है, ये भूल है और ये अज्ञान है जो हमने मान लिया, जो हमने मन माने आचरण से इसको तैयार कर लिया, हमने इसको ध्यान का नाम दे दिया। कुछ लोगों को स्वप्न दिखाई देते हैं, छोटी मोटी घटनाएं दिखाई देती हैं, वो रटते रहते हैं, कुछ उसमें मिला देते हैं, कुछ घटा देते हैं, कुछ बढ़ा देते हैं। जब सामने वाला कुछ बताने लगता है, मुझे ये दिखाई दिया, उसमें अपने पास से दो चार जोड़ करके इधर उधर बातें करके अपनी भी बताने लगते हैं कि मुझे ये दिखाई दिया, हम बैठे थे, ये हुआ, ये घटनाएं हुई, ऐसा हुआ। अरे ये ज्ञान नहीं है। ज्ञान बहुत गंभीर विषय है, ध्यान बहुत गंभीर विषय है। ध्यान की बातें ऐसे नहीं बोली जाती।
ध्यान जितना भी गंभीर होगा, जितना भी आंतरिक होगा, जितना भी आप अंदर में रखेंगे, जितना ये रहस्य गुप्त होगा, जितना आप अंदर में संभाल करके रखेंगे, जितना भी आप झेल पाएंगे, जितना आप अपने तक सीमित रख पाएंगे, आपकी ताकत, आपकी स्पीड, आपका ध्यान, आपका सुमरण उतना ही मजबूत होगा। कुछ लोग उठते बाद में हैं, पहले बोलना शुरू कर देते हैं कि मुझे कल ये दिखाई दिया, मुझे आज ये दिखाई दिया, इसका क्या अर्थ है, इसका क्या अर्थ है। जब तक आप मंजिल पर नहीं पहुंचे, उन चीज़ों को ये इस प्रकार की चीज़ें नज़र आती रहेंगी, दौड़ती रहेंगी संसार के अंदर, आपको भी भगाती रहेंगी। लेकिन जब तक आपने ध्यान शुरू नहीं किया, सुमरण शुरू नहीं किया, उस नाम के ऊपर नहीं ठहरे, आपने कुछ नहीं पाया। आपने अगर छोटी-छोटी वस्तुओं के लिए, छोटी-छोटी इच्छाओं के लिए, छोटे-छोटे संसारिक पदार्थों के लिए अगर आप नाम रट रहे हो, अगर आप केवल इन्हीं चीज़ों के लिए नाम की साधना कर रहे हो, तो फिर नाम की साधना नहीं करनी चाहिए। ये छोटी-छोटी चीज़ें तो वैसे भी प्राप्त हो जाएंगी, लेकिन अगर आपका लक्ष्य परमात्मा है तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपके लाइन में खड़ी हुई नजर आएंगी। क्योंकि सब शास्त्रों के अंदर कहा गया है, अनुभव भी है हमारे संतों का, हमारे ऋषि मुनियों ने अनुभव भी किया है, जो उस नाम को रटता है, जो नाम की साधना करता है, जो नाम का सुमरण करता है, देवता लोग उसके चारों तरफ खड़े रहते हैं, पहरा देते हैं, साथ में खड़े रहते हैं। इतिहास में उदाहरण भी हैं, बहुत से उदाहरण तुलसीदास के जैसे, कबीर के जैसे, नानक जी जैसे बहुत से संतों के उदाहरण हैं। देवता चारों तरफ घूमते रहते हैं, रक्षा के लिए, संभालने के लिए, मदद करने के लिए, वस्तुएं प्रदान करने के लिए, सांसारिक पदार्थ देने के लिए घूमते रहते हैं कि मन में कोई इच्छा हो हम पूरी करें, कोई भी इच्छा इनकी अधूरी न रहे, कोई संकल्प उठे और पूरा कर दे हम। लेकिन हम लोग देवताओं के पीछे भागते रहते हैं, नाम को छोड़ देते हैं, क्योंकि नाम दिखने वाली ताकत नहीं। मूर्तियां, देवता लोग, संसार के जितने भी देवलोक हैं वो देव बड़े-बड़े जो जा चुके हैं वो, और जो परमात्मा ने जिनकी रचनाएं की है वो, वो दिखाई देने वाली चीजें हैं। आप इन छोटी-छोटी चीजों को देख सकते हैं, लेकिन शब्द को देखना इतना आसान नहीं है।
और उस परम तत्व को अनुभव करना और उनके साकार रूप तक पहुंचना भी आसान नहीं है। लेकिन हम इनको ये मान करके कि परमात्मा निराकार है या वो नहीं मिलता, इस संसार के अंदर ऐसे नहीं मिल सकता, तो क्योंकि कुछ लोग ये भ्रमित कर देते हैं कि परमात्मा नहीं मिलता, परमात्मा जाने के बाद मिलता है, क्योंकि उन्हें अनुभव नहीं है परमात्मा कैसे मिलता है, परमात्मा की ताकत क्या है, परमात्मा मिलता है या नहीं मिलता। जिन्होंने स्वयं अनुभव नहीं किया उस परम तत्व का, जिन्होंने स्वयं प्राप्त नहीं किया उस पूर्ण पुरुष को, को वो कैसे आप लोगों को रास्ता दिखा सकता है? उसे कैसे अनुभव होगा कि वो कैसे मिलेंगे, कैसे होता है, कैसे चलते हैं, कैसे किस प्रकार से कहाँ रहते हैं। वो तो बस जो पुस्तकों में लिखा है उसका आगे वर्णन करता चला जाता है। हम लोग सुन करके एक आस तो जगती है कि परमात्मा मिल जाए, परमात्मा ऐसा होता है, परमात्मा वैसा होता है, परमात्मा ये करता है वो करता है। ये ये सब जितना भी गुणगान है ये बस एक इच्छा पैदा करने के लिए कि संसार के अंदर जो परमात्मा है आप उसके अंदर लग जाओ, मन लग जाए, ध्यान लग जाए, सुमरण लग जाए और आप साधना शुरू कर दो। लेकिन साधना के बिना इन वस्तुओं का, इन बातों का, इन सांसारिक चीज़ों का, इन पुस्तकों का, इन मूर्तियों का कोई महत्व नहीं है। क्योंकि अगर आपको उस परमात्मा को पाना है, प्राप्त करना है तो ध्यान करना पड़ेगा, क्योंकि उसके लिए और कोई मार्ग नहीं है। कोई सोचे कि हम छोटे-मोटे कोई कार्य करके उस अनंत को पा लेंगे, दो चार मंत्र सिद्ध करके उस पूर्ण परमात्मा तक पहुंच जाएंगे, ऐसा बिल्कुल असंभव है। क्योंकि उस अनंत को पाना, उस परम तत्व तक पहुंचना, उस पूर्ण ब्रह्म तक पहुंचना, उस पूर्ण परमेश्वर तक पहुंचना, उस परब्रह्म तक पहुंचना, आपके स्वयं की खोज जब तक नहीं होगी आप जीवन मुक्त नहीं हो सकते। अनंत अनंत लोकों में भटक सकते हो, अनंत अनंत लोग लोकों के सुख भोग सकते हो, अनंत अनंत जो लोकों के अंदर वस्तुएं हैं, जो जो आपको भोग की वस्तुएं हैं वो आप भोग सकते हो, अनंत अनंत आनंद प्राप्त कर सकते हो। आपके जो सूक्ष्म शरीर हैं वो करोड़ों करोड़ों वर्ष तक मौज ले सकते हैं, लेकिन जो मुक्ति है वो प्रदान नहीं कर सकते, क्योंकि उन लोकों के जो स्वामी हैं वो भी एक समय के ऊपर, एक निर्धारित समय के ऊपर आ करके उन्हें भी अपने शरीरों का त्याग करना पड़ेगा। चाहे सूक्ष्म शरीर हो, चाहे कारण शरीर हो, चाहे महाकारण हो, चाहे परम कारण हो, चाहे ज्ञान देही हो, चाहे विज्ञान देही हो, किसी भी प्रकार के शरीर हो, कैसे भी शरीर हो, उन सब लोगों के स्वामियों को, चाहे कोई भी कितनी भी ऊंची स्टेज के ऊपर बैठा हुआ हो, सबको छोड़ करके एक न एक दिन अपना स्थान, अपना शरीर, अपना लोक जाना पड़ेगा और उनके सब के सब लोक नष्ट हो जाएंगे एक समय के बाद। कोई एक हजार वर्ष में समाप्त हो जाता है, कोई एक करोड़ वर्ष में समाप्त हो जाता है, कोई दस लाख करोड़ में समाप्त हो जाता है। सबकी गिनतियां हैं, क्योंकि जब एक समय आता है कि प्रलय का समय आ गया, महाप्रलय का समय आ गया, तो सब कुछ नष्ट हो जाता है। उसके ऊपर के लोगों का भी समय निश्चित है कि इसका इतना समय है, इसका इतना समय है, तो सब लोग समय निश्चित है। कुछ लोग उन लोगों को नित्य बोल देते हैं, सदा सदा के लिए बोल देते हैं। उन्होंने उन लोगों के अंदर जा करके नहीं देखा, उन लोगों के सार को नहीं जानते, उन लोगों लोगों के तत्व को नहीं जानते, उन लोगों के लोगों के स्वामी को नहीं जानते। जब उन लोगों के स्वामी को जानेंगे, उनके रहस्य को जानेंगे, जिस प्रकार से एक चींटी बोल दे कि जो ये घर बना हुआ है ये स्थायी है, जिस प्रकार से एक दीमक बोल दे कि ये पेड़ जो है ये स्थायी है और ये भोजन चलता रहेगा सदा सदा के लिए। कुछ लोग जो पृथ्वी के ऊपर रह रहे हैं, जी जो पृथ्वी के ऊपर आए हैं, पृथ्वी के ऊपर से ही चले जाएंगे, वो बोल दें पृथ्वी स्थायी है। कुछ लोग जो मकान के अंदर आए हुए हैं, मकान के अंदर रह रहे हैं, सौ दो सौ वर्ष से किलों के अंदर रह रहे हैं, हजारों वर्ष से मंदिरों के अंदर रह रहे हैं, पहाड़ों के अंदर रह रहे हैं, लाखों वर्ष से गुफाएं बनाई हुई हैं, वो बोल दें कि ये तो स्थायी है। ये हो सकता है कि वो करोड़ों वर्ष नष्ट न हो, लेकिन वो स्थायी चीज़ें नहीं हैं। स्थायी चीज़ तो केवल परमपिता परमेश्वर है। और आप सब लोगों के अंदर जो वो शब्द गूंज रहा है, जो शब्द ध्वनि गूंज रही है, वो स्थायी है। लेकिन जब तक आप उस शब्द को नहीं पहचानोगे, उस शब्द को नहीं सुनोगे, जब तक आप उस शब्द को अनुभव नहीं करोगे, वो शब्द आपके अंदर नहीं गूंजेगा, शब्द का अनुभव नहीं होगा, शब्द को नहीं रटोगे, आप आगे नहीं बढ़ सकते। जब तक आप शब्द का अनुभव नहीं होगा, ये सुरत जागृत नहीं हो सकती। जब आप तीसरे नेत्र के ऊपर ध्यान करोगे, तीसरा नेत्र जागृत होगा, सुरत अपने आप उठने लगेगी, अपने आप जागृत होने लगेगी। कितना भी रोकने का प्रयास करो, सुरत नहीं रुकेगी। और सुरत के अंदर जो ताकत है वो शब्द जागृत कर देगी। आपको अनेकों धुन सुनाई देंगी, कभी रात्रि की धुन सुनाई देगी, कभी चक्की सी चलने की आवाज़ आएगी, कभी किसी प्रकार की आवाज़ आएगी, कभी चू चू की आवाज़ आएगी। आप जब उसको एकदम से ध्यान के साथ देखोगे, उसका अनुभव करोगे कि ये कुछ सुनाई दे रहा है, क्या चल रहा है। आपको जब आंखें बंद करोगे, आप कुछ लोग क्या करते हैं, आंखों की पुतलियों को इधर उधर घुमाते हैं, आंखों को इधर उधर घुमाते हैं, आंखों से अंदर उतरने का प्रयास करते हैं। कुछ लोग आंखों को ऊपर उठा लेते हैं और आंखें बंद कर लेते हैं। कुछ लोग इन आंखों को घुमा करके तीसरे नेत्र पर लाने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग आंखों को नीचे डाल देते हैं कि मैं इन आंखों के माध्यम से अंदर उतर जाऊंगा, लेकिन ये रास्ता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये चरम चक्षु हैं। उन्होंने गीता में स्पष्ट बोला है कि हे अर्जुन, इन चरम चक्षुओं के द्वारा मुझे प्राप्त नहीं किया जा सकता। जिस दौड़ में हम शामिल हो रहे हैं, जिस दौड़ में हम भागम भाग मचा रहे हैं, जहां हम बहुत वर्षों से भाग रहे हैं, वो दौड़ है ही नहीं। कैसा लगेगा आपको ये सब चीज़ें सुन करके, अनुभव करके? कुछ लोग तो ये भी सोच रहे हैं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है। आंखों का बहुत महत्व होता है ध्यान के अंदर। आंखों के बिना कैसे एकाग्र हो जाएगा, किस प्रकार से ध्यान लगेगा, आंखों के बिना तीसरे तिल का जो तीसरे नेत्र है उसका कैसे ध्यान किया जा सकता है, त्रिपुटी के ऊपर कैसे ध्यान लगेगा, ये कैसे हो सकता है, आज्ञा चक्र कैसे जागृत होगा। मैं तो आंखों से ही त्राटक करता हूँ, मैं तो आंखों से ही इस नासिका के ऊपर ध्यान करता हूँ, मैं तो आंखों से ही ज्योति को निहारता हूँ, देखता रहता हूँ एकटक, मैं तो आंखों से ही सारा कार्य करता हूँ, मेरे तो आंखों से ही सारा खेल चलता है। अगर ये आंखें नहीं देख सकती तो कौन सी आंखें देख सकती हैं? ये पैर चल नहीं सकते तो कौन से पैर चलते हैं? ये हाथ वहाँ कार्य नहीं करते तो कौन सा हाथ कार्य करता है? ये वाणी वहाँ नहीं चलती तो कौन सी वाणी चलती है? क्या ये रहस्य है? ये बहुत गहरे रहस्य हैं। जब तक आप इनको नहीं समझोगे, मार्ग पर चलना बहुत मुश्किल होगा। आप चलते चलने की कोशिश करोगे, खोजने की कोशिश करोगे, कोई भी आपके जीवन में आएगा, किसी भी प्रकार के वस्त्र पहन करके आपको डरा देगा, आपको भयभीत कर देगा, किसी भी धर्म का आएगा आपको बहका देगा, आप अपने मार्ग से भटक जाओगे, उसकी बातों के अंदर आ करके अपने ध्यान को भी छोड़ दोगे, सुमरण को भी छोड़ दोगे, अंदर में भय उत्पन्न होगा। लेकिन अगर आपने नाद को सुन लिया, शब्द को अंदर गूंजते हुए अनुभव कर लिया, शब्द को सुन लिया। उस शब्द को सुनने के लिए इन कानों की आवश्यकता नहीं होती, शब्द को सुनने के लिए सुरत की आवश्यकता होती है। शब्द को देखने के लिए इन नेत्रों की आवश्यकता नहीं होती, शब्द को देखने के लिए निरत की आवश्यकता होती है। और जब वो ज्योति जागृत होती है और ज्योति का अनुभव होने लगता है, दिखने लगती है, तो निरत अपने आप उठ करके उस ज्योति के अंदर से निकलने लगती है। आज्ञा चक्र के अंदर समा जाती है और आगे की चढ़ाई शुरू हो जाती है। लेकिन कुछ जीव इस रहस्य को नहीं समझते, कुछ जीव क्या बहुत जीव इस रहस्य को नहीं समझते। बस दौड़ लगी रहती है, भागम भाग लगी रहती है, कैसे करें, क्या करें, ध्यान क्या है, सुमरण क्या है, रास्ता क्या है, क्या मैं सही चल रहा हूँ, मुझे ये दिखाई देता है, मुझे वो दिखाई देता है, क्या वो पास वाला आगे निकल गया, मैं पीछे रह गया, कैसे ध्यान करें। रात को लेट करके ध्यान करते हैं, सपने आने लगते हैं, उन सपनों में परमात्मा दिखाई दिए थे, विष्णु जी दिखाई दिए थे, वो देवता दिखाई दिए थे, पितर दिखाई दिए थे। ये सब भ्रमजाल है जो आपको भ्रमित कर रहा है। काल और माया ने ऐसा जाल फैला दिया जिसके अंदर सब जीवों को बांध दिया और एक भी जीव छूट नहीं पा रहा। जो जीव छूट गया वो उस ब्रह्म के चरणों में समर्पित हो गया, उसी का रूप हो गया। लेकिन उससे छूटना बहुत मुश्किल है। आप कितना भी कोशिश करें, कितना भी भाग लें, एक दूसरे के सामने कितना ही बोलते रहें, कितना ही बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते रहें, मैं वहाँ पहुँच गया, मैं वहाँ पहुँच गया, लेकिन जब आप ध्यान के ऊपर बैठोगे, सुमरण के ऊपर बैठोगे, गुरु के सामने आओगे, परमात्मा के सामने जाओगे, तो आपको अनुभव है कि आपने कहाँ झूठ बोला है, कहाँ गलती की है, कहाँ क्या किया है, आप कहाँ सही हो, कैसे आपको करना चाहिए। कोशिश करो कि जीवन में ध्यान को जोड़ दो और सावधानी के साथ एक एक पल जब आप सावधानी के साथ जियोगे, एक एक अक्षण अक्षण जब आप सावधानी का इस्तेमाल करोगे, एक एक श्वास सावधानी के साथ लोगो लोगे और एक एक चीज को आप जागृत अनुभव करोगे, आपको साधना धीरे धीरे होने लगेगी। साधना प्रयास से, कोशिश से, जागने से, ध्यान से, सुमरण से और हरि की शरण से। इन, क्योंकि उसकी कृपा के बिना, उसकी मेहर के बिना, उसकी दया के बिना साधना प्राप्त नहीं हो सकती। हम जिन संसारी वस्तुओं को इतना बड़ा माने हुए बैठे हैं, लेकिन हम अपनी आत्मा की ताकत को नहीं जानते, हम अपनी आत्मा की कीमत को नहीं जानते, हम इस शरीर की कीमत को नहीं जानते, हम इस श्वास की कीमत को नहीं जानते। अगर शरीर का एक अंग खराब हो जाए तो डॉक्टर भी बोल देते हैं, नहीं अब ये ठीक नहीं होगा, आप करोड़ों अरबों रुपए लगा दो, सारी धरती की धन दौलत दे दो, वो शरीर का अंग ठीक नहीं होता। कितना अनमोल है एक एक अंग शरीर का, कितनी कीमत है इस शरीर की। और इस शरीर के अंदर जो मालिक बैठा हुआ है, जो परमात्मा बैठा हुआ है, जो वो अनंत बैठा हुआ है, जो इसको सबको चला रहा है, सबको संभाल रहा है, प्रत्येक कार्य वो इसके अंदर बैठ करके आपसे करा रहा है, उसकी क्या कीमत होगी आप सोचो। कुछ लोग आते हैं मेरे पास कि जिसका हाथ ठीक नहीं हो रहा, हमने करोड़ों रुपए लगा दिए, कि जिसका ये परेशानी है, हमने बहुत पैसा खर्च कर दिया, ये ठीक नहीं हो रहा, सारे घर की दौलत इसके ऊपर लुटा दी, लेकिन ठीक नहीं हो रहा, दर्द से छटपटा रहा है, दर्द से करा रहा है, लेकिन ठीक नहीं हो रहा। तो उस जीव को देखिए कि सारी धरती का धन संपदा तक देने को तैयार है, लेकिन छोटा सा दर्द तक नहीं मिट रहा। और आप लोगों के शरीर स्वस्थ हैं, जीवन खुशहाल है, और ध्यान करना नहीं चाहते, परमात्मा की ओर बढ़ना नहीं चाहते, उसका शुक्र अदा करना नहीं चाहते, उसका धन्यवाद नहीं करना चाहते, उसकी शरण ग्रहण नहीं करना चाहते, उसका नाम सुमरण, सुमरण नहीं करना चाहते। कितनी बड़ी भूल है, क्योंकि ये अगर शरीर चला गया कोई पूछने वाला नहीं रहेगा। ऊपर जाने के बाद केवल हिसाब होगा, इधर से उठा करके दूसरे शरीर में डाल दिया जाएगा। पहले तो ऊपर वहां तक धर्मराज के दरबार तक पहुंचना ही मुश्किल होगा, क्योंकि जैसे कर्म हम करेंगे उसी के अनुसार हमें फल प्राप्त होगा, और जैसे कर्मों का फल होगा वैसे ही संसार के अंदर भटकती हुई आत्माएं, बहुत लाखों करोड़ों आत्माएं संसार के अंदर भटक रही हैं। हमारे पूर्वजों की आत्माएं भटक रही हैं, बहुत अनेकों अनेक। जब आपको ये दृष्टि प्राप्त होगी देखने का, कभी परमात्मा ने सौभाग्य दिया तो आप नजर दौड़ा करके देखिए आपके आसपास कितनी आत्माएं भटक रही है, कितनी आत्माएं तड़प रही है, कौन कैसी कैसी आत्माएं छटपटा रही है, कैसे दुखों दुखी से खुद भी दुखी औरों को भी दुखी कर रही है, कितनी परेशान आत्माएं हैं जो रो रही हैं कि हम भजन करेंगे, एक मौका दे परमात्मा, दोबारा से जीवन में गलतियां नहीं होंगी।
बस एक बार कृपा कर दे, एक बार मौका दे दे, एक बार कृपा बरसा दे, दूसरे बार जीवन में कोई किसी प्रकार की गलती नहीं करेंगे। बस एक मौके के इंतजार में लाखों करोड़ों आत्माएं बिना शरीर के छटपटा रही है, सूक्ष्म शरीरों के अंदर छटपटा रही है। न देव खुश हैं, न दानव खुश हैं, न पितर खुश हैं, न जिन खुश हैं, न जिन्नात खुश हैं। कोई भी संसार के अंदर जिसने शरीर धारण किया खुश नहीं है। और वो आत्माएं शरीर ग्रहण करने के लिए हजारों वर्ष तक तड़पती रहती हैं, सजाएं भोगती रहती हैं, इधर उधर घूमती रहती हैं कि कुछ मिल जाए, कुछ प्राप्त हो जाए, कोई संतों के दर्शन हो जाए, कल्याण हो जाए, कोई हमारा पीछा छुटवा दे, कोई गति करवा दे, जीवन में हम आगे बढ़ जाएं, गति चक्कर में चले जाएं। आप देखो जिन्होंने इतनी लंबी आयु पाई है, अश्वत्थामा जी ने बहुत लंबी आयु पाई है, आज भी चिरंजीव हैं, घूम रहे हैं, शरीर नहीं छूट रहा। जब शरीर नहीं छूटता तो भी लोग इस शरीर से परेशान होने लगते हैं, छटपटाने लगते हैं, किसी प्रकार से ये शरीर छूट जाए, इस शरीर से ये आत्मा मुक्त हो जाए और हम ये शरीर छोड़ करके आगे बढ़ जाए। लेकिन उन लोगों के शरीर नहीं छूट रहे, बहुत तड़पते हैं, बहुत प्रयास करते हैं, जोर लगा दिया, शरीर नहीं छूट रहा। और जब तक शरीर नहीं छूटेगा सुखी नहीं हो सकता, क्योंकि ये जीवन चक्कर है, अगर चलता रहे तो चलता रहता है, बहता रहता है, आगे बढ़ता रहता है। अगर यही जीवन रोक दिया जाए तो फिर ये दुख का कारण बन जाता है, परेशानी का कारण बन जाता है। जिस उम्र के लिए हम लोग भटक रहे हैं, जिसे पाने के लिए हम जोर लगा रहे हैं कि चिरंजीव हो जाए, लंबी आयु मिल जाए, बहुत वर्षों तक जिए, सौ वर्ष की जगह हजार वर्ष आयु हो जाए तो और अच्छा है, और ज़्यादा सुख भोगेंगे। वो पाँच हजार वर्ष की जिनकी आयु है वो अपना प्राण छोड़ने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं, किसी प्रकार से शराब टूट जाए, शराब से शराब से मुक्त हो जाए और हमारा शरीर छूट जाए और हम इस प्रकार से न भटके जंगल जंगल वन वन, हम इस प्रकार से हिमालय में न घूमे। तो आप विचार करो, उनकी ये हालत है, अगर आपका इतनी लंबी आयु हुई तो आपकी क्या हालत होगी।
ये परमात्मा ने सब कुछ सोच समझ के कार्य किया है, सब कुछ सोच समझ के तैयार किया है, एक एक चीज नियम कानून और कायदे से तैयार की है, एक एक चीज सोच समझ करके निर्माण किया है, सब कुछ सोच समझ करके प्रदान किया है। आयु से लेकर के शरीर की बनावट तक, मन से लेकर के इंद्रियों तक, अंदर के अंगों से लेकर के बाहर की बनावट तक, त्वचा से लेकर के हृदय तक, बुद्धि से लेकर के नख तक, सब कुछ उन्होंने जो निर्माण किया, एक एक निर्माण अद्भुत निर्माण है, जिसका आप लोग लाभ नहीं उठा पा रहे, जिसका आप लोगों को फायदा नहीं हो रहा, क्योंकि नाम का जब तक सुमरण नहीं होगा इस शरीर का कोई लाभ नहीं होगा। इस शरीर के अंदर इतनी इतनी रोग छुपे हुए हैं, कोई ना कोई कभी ना कभी उठ आएगा और आपके प्राणों के ऊपर बनाएगी, प्राणों को उठाएगा और ले जाएगा। क्या बचेगा आप लोगों के पास? कैसे भजन करोगे आप जाने के बाद? क्या प्राप्त होगा आपको जाने के बाद? क्या मिलेगा वहां जा करके? क्या जवाब दोगे उस परमात्मा के सामने? जब धर्मराज फाइल खोल करके आपके कर्मों को गिनाएगा, कहाँ मुंह छिपाओगे? क्योंकि कर्म जीवन में कहीं ना कहीं गलतियां हो जाती हैं और ये गलतियां दूसरा पुण्य से कटती नहीं हैं और गलतियों से पुण्य समाप्त नहीं होता है। पुण्य का फल सुख होगा, पाप का फल दुख होगा, और सुख और दुख के मध्य में जो ये जीवन पिसेगा, जो ये जीवन पिस रहा है, जन्म के ऊपर जन्म, जन्म के ऊपर जन्म, मार पड़ती चली जाएगी। करोड़ों करोड़ जन्म भोग करके इस शरीर के अंदर आए। ये शरीर मिला किस लिए? परमात्मा के भजन के लिए, उसके सानिध्य के लिए, उसके समर्पण के लिए, उसकी प्राप्ति के लिए कि भजन करके वहां तक पहुंच जाएं, जीवन मुक्त हो जाएं। लेकिन हम भूल गए कि जीवन मुक्ति के लिए तो हमने प्रयास ही नहीं किया। हम तो प्रयास सांसारिक वस्तुओं के लिए कर रहे हैं, हम तो प्रयास सांसारिक भोग विलास के लिए कर रहे हैं, हम तो प्रयास सांसारिक पदार्थों के लिए कर रहे हैं। हम जिस चीज के लिए दौड़ रहे हैं उनका अस्तित्व ही नहीं है, और जब उनका अस्तित्व जिसका है उसकी हम खोज नहीं कर रहे हैं। जो आपके अंदर शब्द है उसकी खोज कीजिए। शब्द बोलने, सुनने, कहने, भाषा से परे का ताकत है, परे की वस्तु है। ना वो हिंदी में बोला जा सकता है, न वो इंग्लिश में बोला जा सकता है, न संस्कृत में बोला जा सकता है, न उर्दू में बोला जा सकता है, न फारसी में बोला जा सकता है, न तमिल में बोला जा सकता है, क्योंकि शब्द की कोई भाषा नहीं होती, शब्द का कोई धर्म नहीं होता, शब्द का कोई मजहब नहीं होता, शब्द की कोई जाति नहीं होती। शब्द के अंदर तो तेज होता है, शब्द के अंदर तो गूंज होती है, शब्द के अंदर तो ताकत होती है, शब्द के अंदर तो इतना पावर होती है कि वो आपको उस परम तत्व तक पहुंचा दे। शब्द अनुभव किया जाता है, शब्द सुना जाता है, लेकिन इन कानों से नहीं। शब्द को देखा जाता है, लेकिन इन नेत्रों से नहीं। उन नेत्रों से जो तीसरा नेत्र है उससे जब आप तीसरे नेत्र के ऊपर जाओगे तो आप समझ लेना कि आप उस द्वार तक पहुंच गए हो, उस चौखट तक पहुंच गए हो, उसके दरवाजे के ऊपर खड़े हो। इस दरवाजा ये खुलते ही आगे का रास्ता खुल जाएगा और मंजिल के लिए तलाश शुरू हो जाएगी। लेकिन जब आप आज्ञा चक्कर तक नहीं पहुंचते, नीचे के चक्रों में हो, ऐसे ही गिरते पड़ते उठते रहोगे, उसकी चौखट तक भी नहीं जा पाओगे। लेकिन जब आप चौखट के ऊपर जा करके उस द्वार को खटखटा दोगे तो एक न एक दिन, एक न एक समय, एक न एक जन्म में वो दिन दूर नहीं जब परमात्मा का साक्षात्कार पाओगे। और जब परमात्मा का साक्षात्कार हो जाएगा, आगे का जो भी जीवन होगा, आगे का जो भी रास्ता होगा, वो तय अपने आप होने लगेगा। क्योंकि आपके अंदर विराजमान जो ये आत्मा है, जो सदा आपके साथ रहती है, आपके कर्मों का गवाह है, साक्षी है, आपके साथ रहता है और सब कुछ करते हुए भी, साथ रहते हुए भी और सब कर्मों से दूर रहता है। ये आत्मा वो ताकत है जिसको आप पहचान नहीं पा रहे। सबके अंदर यही विराजमान है। चाहे आप प्रधानमंत्री को देख लीजिए, राष्ट्रपति को देख लीजिए, किसी भी जीव को देख लीजिए, चाहे कितने भी ऊंचे पद के ऊपर बैठा हो, चाहे कितना भी ताकतवर शरीर हो, चाहे कितना भी मजबूत आदमी हो, चाहे कितनी भी कलाएं लिए हुए हो, चाहे कितना भी अलग हो संसार से, चाहे कितना भी विशाल का हाथी जैसा हो, डायनासोर जैसा हो, चींटी जैसा प्राणी हो, या और भी सूक्ष्म जीव हो, या और सूक्ष्मदर्शियों से देखे जाने वाले जीव हों, सबके अंदर वो आत्मा विराजमान है। वो ये नहीं कि हाथी के अंदर भारी आत्मा होगी, चींटी के अंदर हल्की आत्मा होगी। ये विचार जो है ये भ्रम पैदा करते हैं। ये विचार जो आपकी खोज में रुकावट पैदा करते हैं, मन के अंदर शंकाएं पैदा करते हैं, मन के अंदर दुविधा पैदा करते हैं कि हाथी के अंदर वो आत्मा, चींटी वाली आत्मा कैसे आ सकती है, इतना सा कैसे हो सकता है, ये तो असंभव है बिल्कुल। मानव की, इतने बड़े मानव की आत्मा एक छोटे से कीड़े में कैसे जा सकती है? ये जो प्रश्न उत्पन्न होते हैं, इस प्रकार का जो खेल चलता है मन के अंदर, ये भ्रम पैदा करने वाला है, क्योंकि उसने स्वयं कहा है ये आत्मा सब जगह विराजमान होती है और आत्मा इतनी ताकतवर होती है, इसको न कोई घटा सकता न कोई बढ़ा सकता। जब ये आत्मा शरीर से निकल करके जाती है, प्रधानमंत्री भी मर जाता है, पशु पक्षी भी मर जाते हैं, पेड़ पौधे भी मर जाते हैं, जीव जंतु भी मर जाते हैं, आकाश के तत्व भी मर जाते हैं, समुद्र की वहेल भी मर जाती है। इस आत्मा के अंदर इतनी शक्ति होती है कि जब ये शरीर छोड़ता है तो इस शरीर को मिट्टी का ढेर हो जाता है और पांच तत्व अपने आप बिखर जाते हैं। चाहे जलाओ ना जलाओ, जंगल के अंदर देखो कितने जानवरों की अपने आप क्रियाएं हो जाती हैं, शरीर अपने आप समाप्त हो जाते हैं। कितने भारी भारी शरीर होते हैं, सागर के अंदर देखो कितने बड़े बड़े जीव होते हैं। जब वो आत्मा शरीर को छोड़ करके जाती है, अपने आप ही क्रियाएं हो जाती हैं। ये प्रकृति का खेल है। ये प्रकृति जो चल रही है, जो सदा से है, थी और रहेगी, क्योंकि परमात्मा के साथ इसका तालमेल है। इस प्रकृति के बिना कोई भी न शरीर होगा, ना था ना है। तो कभी आपको ये प्रकृति बड़ी नजर आने लगती है, कभी परमात्मा बड़ा नजर आने लगता है, कभी माँ जगदम्बा बड़ी नजर आने लगती है, कभी पिता परमेश्वर बड़ा नजर आने लगता है। हम इसका बैलेंस न बनाते हुए, हम इसको ध्यान के अंदर न देखते हुए, एक एक चीज का महत्व न समझते हुए हम इसके अंदर बुरी तरह से फंस जाते हैं और साधना को छोड़ करके बस भाग लेते हैं दूसरी ओर। लेकिन हमें साधना के बिना न कुछ प्राप्त हुआ है न कोई प्राप्त होगा। कितना भी हाथ पैर मारे, कितनी भी पुस्तकें पढ़ें, कितना भी जोर लगाएं, कितने भी विचारों को इधर उधर दौड़ाएं घुमाएं, साधना के बिना नहीं हो सकता। और जब आप साधना बड़ी सावधानी के साथ करोगे, एक एक श्वास को पकड़ करके करोगे, मन को साक्षी बना करके साधना करोगे, मन को देखते हुए साधना करोगे, फिर हिलने को जगह नहीं होगी। आपका जो ये शरीर है, मन है, इसका तालमेल, ये दोनों ताकतवर चीज़ें हैं, क्योंकि इंद्रियां भी ताकतवर हैं। ये इंद्रियां इधर उधर ले जाती हैं जीव को और इस शरीर को भटकाने लगती हैं। ये मन कहता है उठो, वहाँ अच्छी चीज़ें भोजन मिल रहा है, वहाँ अच्छी चीज़ें भोगने की मिल रही हैं, वहाँ चल के इनका भोग भोगेंगे, अच्छे इस्तेमाल करेंगे और मौज उड़ाएंगे। वहाँ जा कर के देखेंगे कि अगर एक ही चीज़ को बार-बार इस्तेमाल करेंगे, बार-बार इस्तेमाल करेंगे, उससे ये शरीर और मन दोनों उबने लगते हैं। पहले वो चीज़ बहुत अच्छी लग रही थी, थोड़े दिनों बाद वो चीज़ बहुत बुरी लगने लगती है। ये मन का खेल है, ये मन के अधीन सब कुछ है, ये मन का चलाए हुए चल रहा है। लेकिन जब हम इन दोनों मजबूत चीज़ों के ऊपर पकड़ करेंगे, मन के ऊपर भी और शरीर के ऊपर भी, जब दोनों का हम ध्यान रखेंगे, दोनों को ध्यान रखते हुए देखेंगे, तो फिर रास्ता खुलने लगेगा, सुरत ऊपर उठने लगेगी, जागने लगेगी और ध्यान लगने लगेगा। जब आप सुमरण करोगे चढ़ाई शुरू हो जाएगी, एक एक चक्कर को भेदते हुए आगे बढ़ोगे और ध्यान जब आप करोगे तो वो ठहराव देगा कि इस जहां हम स्थित हो गए, जहां हमारी स्थिति हो गई, जहां हमारी चढ़ाई शुरू हो गई, उस चढ़ाई तक हम वहां तक पहुंच जाएं और उससे नीचे ना गिरें। ये ध्यान का कार्य है कि हमारे अंदर स्थिरता आ जाएगी, हमारे अंदर एक ठहराव आ जाएगा, हमारे अंदर इतनी अक्षमता पैदा हो जाएगी कि हम नीचे की स्थिति में, नीचे के लोकों में ना गिरें, ऊपर ही उठते चले जाएं। ये कार्य ध्यान का है। जिस प्रकार से हम कुएं के अंदर से हम वो बकेट खींचते हैं, बाल्टी खींचते हैं, तो एक ऐसे उठाते रहते हैं, खींचते रहते हैं और रस्सी को पैर के नीचे दबाते रहते हैं। पैर के नीचे दबाने से क्या होगा, अगर हाथों से रस्सी छूट भी गई, एकदम से वो नीचे जाने लगेगी जब बाल्टी, तो पैर के नीचे जो रस्सी दबी हुई है वो उसको नीचे नहीं गिरने देगी, और जब वो नीचे नहीं गिरेगी तो स्थिति वहीं रह जाएगी और फिर उठा करके खींचने लगेंगे। वही कार्य इसके तालमेल का है, ध्यान और सुमरण के तालमेल का। जब ये ध्यान और सुमरण का तालमेल होने लगेगा तो जीव की जागृत अवस्था अनुभव होने लगेगी। देवता पीछे पीछे घूमेंगे, बुलाने की आवश्यकता ये दिक्कत हुई है, मुझे तो नहीं होगी।
उसको नहीं।
जो ये भ्रम है ना, इसको आप जितना जल्दी हो उतना त्याग दो। साधारण लोग हों चाहे असाधारण लोग हों, चाहे अवतार हों, चाहे देवता हों, चाहे कुछ भी हो, कैसे भी हो, एक न एक दिन शरीर का त्याग करना ही पड़ता है। और जब शरीर का त्याग होगा तो रास्ता आगे का चाहिएगा, वहाँ भजन चलेगा, वहाँ सुमरण चलेगा, सांसारिक वस्तुएं नहीं चलेंगी। ये जीव आप कितना भी कोशिश करो, जब तक ये पाप पुण्य की इससे परत नहीं हटेंगी, हल्का नहीं होगा। जिस प्रकार से आपने एक गुब्बारा देखा होगा, जन्मदिन मनाते होगे ना आप बच्चों का, वो गुब्बारे देखे होंगे, जब आप उसके अंदर हवा भर दोगे और उसको खोलोगे वो अपने आप उड़ जाएगा। उसी प्रकार से ये आत्मा है, जब आप इसके अंदर भजन की वायु भरोगे अपने आप उड़ने लगेगी। ये परत हटा दी जाएंगी पाप पुण्य की, जागृत होने लगेगी। जितनी जागृत होगी उतना ही वेग तेज होगा, उतनी ही उड़ान तेज होगी। मैं ये जो बोल रहा हूँ इसका ये अर्थ नहीं कि आप ध्यान में बैठ करके उड़ने का प्रयत्न करो, ये अर्थ नहीं है। इसका ये अर्थ है कि आप ध्यान में बैठ करके सुमरण करो। जितनी भी सांसारिक बातें हैं, जितने भी रास्ते में दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, जितने भी रास्ते में अनुभव होने वाले हैं, जितने भी रास्ते में स्वप्न दिखाई देते हैं, कोई देवी देवता नजर आता है, कोई और वस्तुएं नजर आती हैं, कोई और चीज़ें नजर आती हैं, कुछ भी कैसा भी हो, आपको वहाँ ठहरना नहीं है। जो जहाँ ठहरा वहीं रोक लिए जाओगे, और जो जहाँ रोक लिया गया चढ़ाई वहीं रुक जाएगी। फिर और ज़्यादा जोर लगेगा और ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा, तभी आप उठ पाओगे, नहीं तो उस जन्म में वहीं रोक लिए जाओगे, वहीं अधीन हो जाओगे, जिसके पास भी रुके। और जहाँ अधीन हुए, अधीन को तो सपने में भी सुख नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से बांध दिया जाता है किसी भी जानवर को, किसी भी पशुओं को, चाहे पिंजरे के अंदर रोक दिया जाए, चाहे गले से बांध दिया जाए, पैर से बांध दिया जाए, चाहे वैसे किसी भी प्रकार से बांध दिया जाए, सुखी जीव नहीं हो सकता, कितना ही कुछ भी हो, चाहे उसके सामने खाने पीने की कोई भी वस्तु रख दी जाए, सुखी नहीं हो सकता। उसी प्रकार से वहाँ रोक दिए जाओगे। इधर उधर ध्यान ना भटकाते हुए अपने लक्ष्य के ऊपर ध्यान दो। जब आप लक्ष्य के ऊपर ध्यान दोगे, रास्ता कोई रोक नहीं पाएगा। इतनी ताकत होती है नाम के अंदर। जिस प्रकार से एक लेंस, सूर्य की किरणें बिखरी हुई हैं सब दिशाओं के अंदर, लेकिन हम एक लेंस लें, धूप के अंदर करें, एक छोटी सी टिकारी सी बनने लगेगी, और वो टिकारी अगर हम कागज़ के ऊपर लगा दें, कपड़े के ऊपर लगा दें, वस्त्रों के ऊपर लगा दें, वो उसको जला देगी। इतना प्रभाव होता है। लेकिन जो सूर्य की बिखरी हुई किरणें हैं वो कुछ नहीं कर सकती, वो नहीं जला सकती, प्रभाव नहीं होता। उसी प्रकार से जब हम ध्यान को इतना मजबूत कर देंगे कि सबका सारा का सारा ध्यान इकट्ठा हो करके एक बिंदु के ऊपर हम इस ध्यान को एकाग्र कर देंगे, तो ये हमारे पाप पुण्य को जलाने लगेगा। नाम के अंदर इतनी ताकत होती है, नाम के अंदर इतनी शक्ति होती है, नाम के अंदर इतनी क्षमता होती है, पावर इतनी होती है कि ये जो भी ध्यान है, जो भी खेल है, जो भी आपका जीवन है, जो भी सारा सब कुछ आपने इकट्ठा किया है, जो जन्म जन्मांतर का पाप पुण्य है, जो अनंत जन्मों का खेल है, जो संचय किए गए कर्म हैं, सबका सब कुछ जलने लगता है। और जब ये जलता है तो आत्मा पवित्र होने लगती है और वो ऊपर उठने लगती है, ऊपर के लोकों में चलने लगती है और चढ़ाई शुरू होती है। रास्ते कोई रोकता नहीं है। इसके अंदर बहुत ताकत होती है, लेकिन इसके लिए तैयार करना पड़ता है। जिस प्रकार से एक बांसुरी को तैयार करते हैं, बांसुरी को अगर क्या है, एक बांस है, उसको बजाने का प्रयत्न करोगे नहीं बजेगा। किसी भी लकड़ी को बजाने की कोशिश करोगे नहीं बजेगी। उसके अंदर से सुराख किया जाता है, उसके अंदर से ऊपर सुराख किए जाते हैं, एक एक स्थान माप करके सुराख किए जाते हैं, उसके आगे से और सुराख किया जाता है, तैयार की जाती है, आगे पीछे से तैयार किया जाता, अंदर से खोल किया जाता, पूरी तरह से जब वो तैयार होती है, वो होठों को छूती है, उसके अंदर हवा जब फूंकते हैं सुर निकलने लगते हैं।
उसको गाँव गायन करते हैं उसके ऊपर लोग एक एक सुर को लोग पहचान लेते हैं ये क्या बोल रहा है। बांसुरी का एक एक शब्द कानों में गूंजने लगता है कि किस प्रकार से क्या बोल रहा है। आप उसको बजते ही उसकी धुन बताने लगोगे, ये उस गाने की है, ये उस चीज़ की धुन है, ये उस शब्द की धुन है, ये बांसुरी ये बोल रही है। उसी प्रकार से जब आप इस प्रकार से अपने आप को तैयार करोगे, अंदर से साफ करके, अंदर से जो कूड़ा कचरा जमा हुआ है उसे झाड़ करके उस ध्यान के द्वारा अपने इस बंकनाल को खोलोगे जो रीढ़ की हड्डी के अंदर होती है, इसको जब खोलोगे ये बांसुरी की तरह खुल जाएगी और बांसुरी की तरह से इसके अंदर से सुर सुनाई देने लगेंगे। जब ये सुर बजने लगेंगे, पाप और पुण्य दोनों भागने लगेंगे, जल जल जाएंगे दोनों, क्योंकि नाम के अंदर इतना तेज होता है, नाम के अंदर इतना प्रताप और इतना प्रभाव होता है, कोई भी कर्म नाम के सामने नहीं ठहरता, एक न एक दिन जल करके भस्म हो जाता है। और नाम केवल कर्मों को नहीं जलाता, चढ़ाई भी साथ में करता है। इसके जितने भी लाभ गिनाए जाएं उतने ही कम हैं, क्योंकि यहाँ तक कह दिया ऋषि मुनियों ने तो कि राम से बड़ा तो राम का नाम होता है, क्योंकि उस ना राम ने तो गिनती के जीव उतारे होंगे, उतारे होंगे या नहीं उतारे होंगे जीव, क्योंकि जामवंत तक यहीं घूम रहे थे अभी तक, तो कैसे जीव। आप देखो राजा जनक भी फिर जन्म लेकर के आ गए, कितनी बड़ी बात है, जिन्होंने विदेही पद को प्राप्त कर लिया, जिन्हें राजा होते हुए यही नहीं पता था कि शरीर है या नहीं है, कि शरीर का कुछ पता ही नहीं रहता था कि कहीं दर्द हुआ है, कहीं चोट लगी है, कहीं कोई परेशानी है। इतिहास में नाम है उनका, लोग भजन गाते हैं उनके बारे में, हरियाणा के अंदर भी और विश्व के अंदर भी जनक जी के भजन गाए जाते हैं। बड़े-बड़े ग्रंथों में उनका वर्णन आता है कि जनक जी ने विदेही पद को प्राप्त कर लिया। लेकिन हमने देखा कि जनक जी ने भी दोबारा जन्म ले लिया और आकर के फिर साधना शुरू की, मन के अंदर और एक इच्छा कि लोगों की भलाई करेंगे, ये इच्छा फिर लेकर के आ गई विदेही पद के बाद भी। जब विदेही पद इतनी ऊंची स्थिति होती है, इतनी ऊंची चढ़ाई होती है कि शरीर का अनुभव ही न रहे, शरीर है या नहीं है, शरीर के अंदर कुछ चल रहा है या नहीं चल रहा, हर समय एक टक ध्यान लगा रहे उस हरि के चरणों में। उस समय के अंदर जो विराजमान ताकत है, अपने आप के ध्यान को खींच करके वहाँ लगा दिया गया हो, न हिलता हो न हिलाया जाता हो, न प्रयास के बाद भी उसका कुछ होता हो, बस एक ध्यान जम गया। जहाँ श्री राम जी स्वयं आए थे साक्षात दर्शन के लिए रिश्ता लेकर के और विवाह तक कर लिया सीता जी के साथ। कितना श्रेष्ठ बात है कि स्वयं श्री राम जी जिनके शादी के लिए पहुंचे, कितनी बड़ी बात होगी वो, विचार करो, वो भी दोबारा जन्म लेकर के आ रहे हैं, ये कितनी बड़ी बात होगी। इसका मतलब आसानी से इस जीव का पीछा नहीं छूटता, चाहे अवतारों का संग हो, चाहे किसी का भी संग हो, बिना सुमरण के, बिना प्राप्ति के, बिना समर्थ के वहां तक नहीं जाया जा सकता। यानी राम के सानिध्य के जो जीव हैं वो भी पृथ्वी के ऊपर ही घूम रहे हैं, जो श्री कृष्ण के साथ के जीव हैं वो भी यहीं घूम रहे हैं। क्योंकि अगर उनके दर्शन मात्र से मुक्ति होती, जो हमने सत्य मान लिया कि परमात्मा के दर्शन हो जाएं और जीवन मुक्त हो जाए, तो फिर अश्वत्थामा को भी हो गई होती। बहुत से ऐसे और भी जीव हैं जो उनसे मिले हैं। बहुत रहस्य में हैं ये चीज़ें कि वो जीव मिले हैं, उनकी आयु आज और भी लंबी है। उसी समय के कृपाचार्य जी को देख लीजिए, वो भी ऐसे ही घूम रहे हैं। ऐसे रहस्य में बहुत जीव हैं जो उस समय से उनके साथ थे, जिन्होंने बातें की उनके साथ, जिन्होंने उनके साथ भोजन किया, जो उनके साथ रहे, जो वार्तालाप किया, जो सानिध्य में उनके चाहे युद्ध किया, चाहे दुश्मनी की, वैर किया, कुछ भी किया, लेकिन दर्शन किए और साथ रहे उनके। कितनी बड़ी बात है, जिनके साथ उन्होंने युद्ध तक किए, वो भी जीव ऐसे ही हैं, कितने ताकतवर जीव होंगे। इसका ये मतलब है कि उनके साथ रहने के बाद भी अगर हम अपने कर्मों को नहीं सुधार पाए, अगर हम नाम का सुमरण नहीं कर पाए, अगर हम हरि को समर्पण नहीं कर पाए, हमने कुछ नहीं पाया। जीवन ऐसे ही खो दिया, ऐसे ही छटपटाते रहे और ऐसे ही निकल गए। तो साधना कितनी आवश्यक है, साधना कितना गंभीर विषय है। कुछ लोग बोल देते हैं हाँ जीवन मुक्त मैं कर दूंगा। अरे आपके पिताजी ने लोक बना रखा है क्या वहां कि बोलोगे और हो जाएगा?
मूर्ख बनाने वाली बातें हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली, भ्रमित करने वाली, साधना से भटकाने वाली बातें हैं। जो ऐसे लोगों के फंस जाता है, जीवन फंस जाता है उनका, ये जन्म भी खराब हो जाता है, अगला जन्म भी खराब हो जाता है। क्योंकि बिना साधना के, बिना नाम के, बिना सार शब्द के, बिना नाम की कमाई के, बिना शब्द धुन सुने कोई वहाँ तक नहीं पहुँच सकता, वहाँ तक चढ़ाई नहीं हो सकती। लेकिन आप लोगों को ध्यान के बिना कैसे जागोगे और कैसे वहाँ तक पहुँचोगे? इतना गंभीर विषय है ये साधना का, इतना गंभीर विषय है। जितना इसको खोजोगे, जितना अंदर में उतरोगे, उतना ही आप अपने आप को ये पाओगे कि अभी तक हमने कुछ सीखा ही नहीं, अभी तक हमने कुछ जाना ही नहीं, अभी तक हमने कुछ पाया ही नहीं। ये नित्य नूतन होता है, ये हर रोज कुछ न कुछ नया देखने को मिलता है। हमें एक ही जो हमें चीज़ें दिखाई देती हैं उसको बार-बार देखने का प्रयास नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों को कुछ अनुभव होते हैं, वो बोलते हैं कि हमें उस दिन तो ये अनुभव हुआ था, अब नहीं हो रहा। उन्हें ये सोचना चाहिए वो पीछे की सीढ़ी थी, अब हम अगली सीढ़ी के ऊपर चल रहे हैं। इन चीज़ों को प्राप्त करना, देखना हमारा लक्ष्य नहीं है। हमारा लक्ष्य परमात्मा को प्राप्त करना है, हमारा लक्ष्य साधना करना है, हमारा लक्ष्य उस सच्चे बादशाह तक पहुंचना है। अगर हम, हमें कोई आज वस्तु दिखाई दे और हमें ये लगे कि हाँ मेरी चढ़ाई हो रही है, अगर कल वो चीज़ ना दिखाई देगी तो कल ये लगने लगेगा नहीं आज हमारी चढ़ाई नहीं हुई। ये मात्र भ्रम है, ये माया का जाल है जो लोगों के ऊपर फैला दिया जाता है, जीवों के ऊपर डाल दिया जाता है, बंधन पैदा कर दिए जाते हैं, बंधनों के अंदर जीव मछली की तरह से फंसा लिए जाते हैं और वो छटपटाते रहते हैं जाल के अंदर और उसको संसार के अंदर छोड़ दिया जाता है। फिर वापस आकर के बड़े-बड़े जो मच्छ होते हैं, काल वगैरह, वो उसको खा जाते हैं और जीव बेचारा ऐसे ही भटक भटक करके फिर जन्म लेता है, फिर आता है, फिर जाता है। ऐसे ही जीव की गति होती रहती है। जीव ऊपर से नीचे भटकता भटकते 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 ये आत्मा इतनी टूट जाती है कि आशा ही छोड़ देती है कि परमात्मा नहीं मिलेंगे, समर्थ गुरु गुरु इस संसार के अंदर नहीं है। अगर हैं इस संसार के अंदर तो हमारे लिए नहीं है, हमें प्राप्त नहीं होंगे। इसी प्रकार से ये जीव भ्रम के अंदर, भय के अंदर दुखी होते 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 फिर एक साधारण जीवन छोड़ करके और नीचे के लोकों में विचरण करने लगता है, इंद्रियों में फंस जाता है ये सोच करके कि कम से कम अगर परमात्मा नहीं मिलने वाले तो इस जीवन में तो मैं मौज कर लूँ, जो मर्जी आए खा पी लूँ, जो मर्जी आए भोग भोग लूँ, जो मर्जी आए जिस प्रकार से जो मर्जी आए वो काम कर लूँ, लेकिन उस मर्जी के कर्मों के अंदर, मर्जी के विषय वासनाओं के अंदर ये जीव फिर फंस जाता है, क्योंकि वो कर्म भी जुड़ने लगते हैं, फिर उनकी सजा भी होती है, फिर उनका प्रायश्चित भी करना पड़ता है, फिर ये जन्म तो चल ही रहा था, हम अगला जन्म और ख़राब कर लेते हैं। फिर किस प्रकार से कैसे कल्याण हो जीव का? जीव इतना अंधेरे के अंदर है, इतना भ्रम के अंदर है, इतना भय के अंदर है, इतना भयभीत कर दिया गया है, जीव इतना टूट चुका है कि ये आत्मा अब खड़ी होने से कतराने लगी है, डरने लगी है। नाम जपने का इसके अंदर अब चाव नहीं रहा, आलस आ गया है। शरीरों ने ये सोच लिया कि नहीं, कोई लाभ नहीं होगा, इतनी ऊंची कै चढ़ाई कैसे करेंगे हम, इतनी ऊंची आत्माएं थी, उनका कल्याण नहीं हुआ तो हमारा कल्याण कैसे होगा। ये अनेकों अनेक सवाल मन के अंदर विचरते रहते हैं, मन के अंदर घूमते रहते हैं। लेकिन ये मन आपको और ज़्यादा कमज़ोर कर देता है, और ज़्यादा भय पैदा कर देता है, और ज़्यादा डर पैदा कर देता है कि नहीं, ऐसे ही चलता होगा, ऐसे ही होता होगा, कुछ नहीं है, वो मौज ले रहा है, मुझे भी लेनी चाहिए, क्यों साधना करूं। लेकिन जब आप साधना करोगे, आपके अंदर में जो ताकत है, नाम की जो ताकत है, नाम का जो तेज है, वो जब जागृत होगा, आपको एक एक अनुभव भी हुआ, आपको एक पल के लिए भी उसके दर्शन हुए, आपको एक पल के लिए भी प्राप्ति हुई, अगर आपको एक पल के लिए भी वो नाद सुनाई दिए, आपको जो आनंद आएगा, आपको जो लाभ होगा, सोच नहीं सकते, क्योंकि उसके अंदर जो छुपी हुई ताकत है उसका कोई अंदाज़ा नहीं है। और हम इन छोटी-छोटी चीज़ों से ऊपर उठ करके परमात्मा की ओर जो बढ़ रहे हैं, जो प्रयास चल रहा है, जो हमारी कोशिश है, ये धीरे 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 ये रंग लाने लगेगी और इसका महत्व समझ में आने लगेगा, ताकत का अंदाज़ा होने लगेगा, उस परमपिता परमेश्वर की कृपा बरसने लगेगी। और सबसे बड़ी बात, जो नाम की ताकत आपके समझ आने लगेगी, अगर ये नाम आपके अंदर रम गया कोई नहीं निकाल सकता। और जब ये नाम रम जाएगा तो कम से कम मानव का चोला तो प्राप्त हो ही जाएगा, कोई नहीं रोक सकता मानव का चोला प्राप्त होने में। और जब ये नाम आपके अंदर घूमने लगेगा श्वास पर श्वास, तो ताकत पैदा होने लगेगी, एनर्जी पैदा होने लगेगी और लाभ इतना होगा गिनाए नहीं जा सकते, कोई नहीं गिना सकता नाम के लाभ। इतनी ताकत होती है इसके अंदर, इतने फायदे होते हैं इस संसार के अंदर। चाहे हम कितने भी कर्मकांड करते रहें, आप लोगों ने भी किए हैं, कर भी रहे हैं, प्रयास भी कर रहे हैं, जोर भी लगा रखा है, घूम फिर फिर के भी देखा है, सब तरह के कर्मकांड चारों तरफ होते भी देखे हैं, उनके लाभ और हानियां भी देखी हैं, लेकिन नाम की जो ताकत है उसका कोई अंदाज़ा नहीं है। मैं इसीलिए बोलता हूँ उसका भजन करो, और जब आप उसका भजन करोगे संसार का कोई भी कार्य ऐसा नहीं है जो आपका नहीं होगा, क्योंकि उसके अंदर इतनी ताकत है। आप नहीं बोलोगे तो भी रास्ते खुल जाएंगे, आप नहीं मांगोगे तो भी वो दे देगा, आपकी इच्छाएं नहीं होंगी तो भी काम हो जाएंगे। क्योंकि नाम के अंदर जो दौलत है, नाम की जो कमाई है, नाम के अंदर जो छुपा हुआ खजाना है, अभी आप लोगों को उसकी जानकारी नहीं है। जब आप इस रास्ते के ऊपर चलोगे, नाम की खोज करोगे, नाम की दौलत की कमाई करोगे, तो आपको इस चीज़ का एहसास भी होगा, ताकत भी मिलेगी, बढ़ने की शक्ति भी मिलेगी, आगे चढ़ाई भी प्रारंभ होगी, परमात्मा की कृपा भी बरसेगी, उसका नाम भी जागृत होगा। तो ताकत का एहसास तभी होता है जब कोई वस्तु हमारे पास हो। तो नाम की कमाई के साथ साथ आप ध्यान के ऊपर भी जोर दीजिए, नाम के ऊपर भी दीजिए, सुमरण के ऊपर भी दीजिए, क्योंकि इसके बिना जीव का और जगत का, इस संसार का कल्याण संभव नहीं है। अगर एक जीव भी उतर जाता है तो वो लाखों जीवों को जगा जाता है। जब लाखों जीव जागते हैं, परमात्मा की तरफ बढ़ते हैं, तो उसकी कितनी कृपा बरसती होगी, कितनी चढ़ाई होती होगी। वो सच्चा बादशाह, वो परमात्मा, वो पूर्ण पुरुष, अनंत ब्रह्म, वो दूर नहीं है। लेकिन हमने मान लिया कि वो परमपिता दूर है, अपने से दूर है, बिल्कुल भी नहीं है। जब आप ध्यान के अंदर रोज सुमरण करोगे, हर रोज ध्यान करोगे, हर रोज उसके नाम के ऊपर बैठोगे, वो परमात्मा धीरे धीरे आपके नज़दीक आता जाएगा और गुरु भी आपसे दूर नहीं रहेगा। क्योंकि जिसको आप ये सोचते हो वो तो हमारे से हजारों करोड़ों कोस दूर है और लाखों मील दूर है, कैसे आएगा वो? तो आप उसको नज़दीक अनुभव करोगे, बिल्कुल साथ में कि पास में है, पास में चल रहा है, हमारे साथ में है। क्योंकि ध्यान की पकड़ जब मजबूत होती है तो आप वहाँ बैठे-बैठे अपने गुरु से भी बात कर पाओगे, क्योंकि आपके अंदर वो क्षमता पैदा हो जाएगी, आपके अंदर वो चेतना जागृत हो जाएगी। जब वो जागृत होगी, उठना शुरू होगी, सुरत लगेगी, शब्द जागृत होगा, तो जब शब्द का मिलाप होगा तो शब्द के साथ वार्तालाप भी हो जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको केवल ध्यान की आवश्यकता है, नाम की आवश्यकता है, और एक एक कर्म अपने ध्यान दे करके, क्योंकि आप ये समझना जो भी हम करेंगे वो कर्म हमारा भविष्य निर्धारित करेगा। एक भी हमारा किया गया कर्म, एक भी हमारा उठाया गया कदम, एक भी हमारा बोला गया शब्द, एक भी चला गया कदम, किसी भी प्रकार से कुछ भी अगर हम करेंगे ये हमें भोगना ही पड़ेगा, चाहे हम पुण्य करें चाहे हम पाप करें। लेकिन जब नाम का सहारा ले करके, नाम की ताकत को साथ ले करके, नाम को साथ ले करके जब हम आगे बढ़ेंगे, नाम की तलवार पाप और पुण्य दोनों को काटती चली जाएगी। जब इन दोनों को काटते चले जाओगे, आत्मा बहुत पवित्र हो जाएगी, तेजस्वी हो जाएगी। शब्द के अंदर इतनी ताकत आ जाएगी, जो बोलोगे वही होने लगेगा। क्योंकि शब्द के अंदर इतनी ताकत, जब आप आज्ञा चक्र के ऊपर पहुंचोगे, द्वार के ऊपर पहुंचोगे, शब्द मजबूत होने लगेगा। इतना मजबूत हो जाएगा, शब्द कटेगा नहीं, कितना भी कुछ भी कर ले कोई भी।
कितना भी कोई भी देवी देवता हो, शब्द को नहीं रोक पाएगा। अपने शब्द के अंदर जब इतनी ताकत हो जाएगी तो वो सबके शब्दों को चीर देगा और किसी का भी शब्द उस शब्द के सामने नहीं ठहर पाएगा। ये शब्द शब्दों का खेल है और शब्द शब्द ताकत के साथ चलते हैं और शब्द शब्दों की ताकत चढ़ाई के साथ मापी जाती है, शब्दों की ताकत तेज के साथ मापी जाती है, साधना के साथ मापी जाती है। और जब शब्द शब्द आपस में टकराते हैं तो जिसका शब्द मजबूत होता है वही आगे बढ़ जाता है। तो शब्द का जो खेल है आपको धीरे धीरे समझ में आएगा और जिसको ये शब्द का खेल समझ में आ जाएगा तो उसको और कुछ भी खेल खेलने की और कुछ भी सोचने की और कुछ भी विचार पैदा करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। सांसारिक वस्तुओं से निकलने की आवश्यकता नहीं रहेगी, क्योंकि सांसारिक वस्तुओं में रहते हुए जिस प्रकार से जल के अंदर मुर्गाई रहते हुए जल के अंदर बहुत से ऐसे पक्षी हैं जो जल के अंदर भी विचरण करते हैं, आकाश के अंदर भी विचरण करते हैं, उसी प्रकार से आपका ये काम हो जाएगा, आपका ये जीवन हो जाएगा कि संसार के अंदर भी हो और उस ब्रह्म की तरफ भी बढ़ गए। जिस प्रकार से थोड़ा शुरुआत में ताकत लगेगी, ध्यान लगाने में, सुमरण करने में, प्रयास करने में, कोई भी कार्य कोई सीखता है, जैसे कोई गाड़ी का मैकेनिक है, गाड़ी चलाने वाला है, कोई भी कार्य करने वाला है, शुरू में जब खेत में जाते हैं ट्रैक्टर चलाने वाला है, हल जोतने वाला है, कोई भी कार्य किसी भी प्रकार का, चाहे कपड़े सिलने वाला है, जब शुरुआत में करते हैं बहुत बड़ा कार्य लगता है, ये तो मेरे से नहीं होगा, इतना आसान नहीं है। लेकिन जब हम ये कार्य सीखते हैं, धीरे धीरे उस कार्य को रोज करते हैं, रूटीन बनता है, दो चार साल दस साल वो कार्य करते हैं, वो कार्य इतना आसान लगने लगता है, आंख बंद करके भी हम वो कार्य कर देते हैं। उसी प्रकार से ध्यान के अंदर जब आपको शुरुआत होगी, आपको अजीबो गरीब लगेगा, ये क्या चल रहा है जीवन में, मैंने क्या शुरू कर दिया, कितनी ताकत लग रही है, कहीं समय खराब तो नहीं हो रहा। लेकिन आपको अंदाज़ा नहीं आप समय का कितना सदुपयोग कर रहे हैं, आपका एक एक पल कितना कीमती है और एक एक पल का आपको कितना लाभ मिल रहा है, आपके विचारों के अंदर भी नहीं होगा कि ये कितना लाभ हमें प्राप्त हो रहा है।
जब इसका लाभ प्राप्त होगा, जब इसके परिणाम नजर आएंगे, जब आपको इसका महत्व पता चलेगा, तब ये सब कुछ आपकी आंखों के सामने होगा कि आपको क्या पाया है, आपने क्या खोया है, कितना सदुपयोग ये हुआ है, कितना प्रयोग हुआ, कितना उपयोग हुआ। एक एक शब्द का बड़ा गहरा अर्थ और रहस्य है, क्योंकि जितने भी शब्द होते हैं वो रहस्य को प्रकट करने के लिए, उस अनंत को प्रकट करने के लिए कभी भी पूर्ण नहीं होते। लेकिन संत लोग हमेशा प्रयासरत रहते हैं, जितने भी जीव इस मार्ग के ऊपर चल सकें, उस सच्चे बादशाह की ओर बढ़ सकें, उस पूर्ण पुरुष अनंत की ओर बढ़ सकें, उतना ही कार्य उनका होता चला जाता है। क्योंकि वो ये चाहते हैं जो भी जीव, जो भी साधक उस सच्चे बादशाह तक पहुंच जाए उतना ही श्रेष्ठ है। क्योंकि जितने भी जीव, जितने भी इस संसार के अंदर किसी के ऊपर भी कृपा उस परमात्मा की बरस जाए और वो उसके समान हो जाए, इससे बड़ी ताकत किसी में ना थी, ना है, ना हो सकती। तो आप ध्यान करो उस परमपिता परमेश्वर का, जो जितना ध्यान करेगा, सुमरण करेगा, उसका रास्ता उतना ही खुलता जाएगा, परमात्मा की कृपा उतनी ही बरसती चली जाएगी। उस सच्चे बादशाह की तरफ जब आप कदम बढ़ाएंगे, वो हाथ पकड़ के आपको अपने मार्ग पर अपने आप ही चलाने लगेगा। तो आप ध्यान कीजिए, सुमरण कीजिए, जितना भी आप कर सकते हैं प्रयास कीजिए। और अगला जो, अगली जो पूर्णिमा है, आपको पता ही चल गया होगा कि वो छः की है। अभी संस्था के कुछ कार्यक्रम चल रहे हैं, उनका आप लोग बहुत प्रयास कर रहे हैं। जितना आप प्रयास कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत हमारी टीम भी कर रही है, उनके साथ आप लोग भी कर रहे हैं, क्योंकि बहुत हज़ारों की तादाद में जो उठा उठा करके स्थानों से मूर्तियां ले करके आए हैं, हज़ारों की तादाद में आपने देखा भी होगा। आज वो कार्यक्रम चल रहा है, वो पूरे महीने चलता रहता। इसमें आपको संसार को बहुत आने वाले समय में पता चल जाएगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इस हरियाणा के अंदर से तो छः महीने के अंदर कोई ऐसी जगह नहीं होगी जहाँ ये इस प्रकार का सामान पड़ा मिलेगा, क्योंकि आप लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, हर ज़िले के साथ, टीम के साथ, हर कोने के ऊपर नदी के अंदर जा कर के निकाल रहे हैं। कितनी मेहनत का कार्य है। तो आप लोग इसी प्रकार से मेहनत करते रहें, परमात्मा का नाम सुमरण करते रहें। वो परमात्मा किसी का जो मेहनत करता है उसका फल निश्चित ही प्रदान करता है। तो आप सबके अंदर विराजमान उस परमपिता परमेश्वर मेरे गुरु मेरे इष्ट को मेरा बार बार प्रणाम।